प्रतिफल के इस पूरे नियम को तीन भागों में बांटा गया है। उत्पादन वृद्धि नियम, उत्पादन समता नियम और उत्पादन ह्रास नियम। इन तीनों नियम को हम सामूहिक रूप से परिवर्तनशील अनुपातों का नियम भी कह सकते हैं। इस नियम का प्रतिपादन प्रोफेसर मार्शल ने किया था। आइए देखते हैं प्रोफेसर मार्शल और रॉबिन्सन की एक परिभाषा।
प्रोफेसर मार्शल के अनुसार श्रम तथा पूंजी में वृद्धि सामान्यतया संगठन को अधिक श्रेष्ठ बनाती है, जिसके परिणाम स्वरूप श्रम तथा पूंजी की कार्यकुशलता में वृद्धि हो जाती है। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार जब किसी प्रयोग में किसी उत्पत्ति के साधन से अधिक मात्रा का प्रयोग किया जाता है तो प्रायः संगठन में सुधार हो जाता है, जो साधनों व प्राकृतिक इकाइयों को अधिक कार्यकुशल बना देता है। और इसलिए उत्पादन में वृद्धि करने के लिए साधनों की भौतिक मात्रा में अनुपातिक वृद्धि करने की आवश्यकता नहीं होती है।
प्रोफेसर मार्शल की परिभाषा में हमने देखा कि किस प्रकार उत्पादन के साधनों में जब हम वृद्धि करते हैं तो उससे प्राप्त होने वाला उत्पादन किस स्तर तक बढ़ता है, समान होता है और फिर घटने लगता है। लगभग ऐसी ही धारणा इस पूरे नियम के बारे में रॉबिन्सन की भी रही। उन्होंने भी उत्पादन के साधनों में वृद्धि का जो अनुपातिक परिवर्तन है, उसका उत्पादन यानी होने वाले उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में विस्तृत जानकारी दी। तो कुल मिलाकर उत्पादन के साधनों में वृद्धि करने पर उत्पादन में कुछ ना कुछ परिवर्तन तो होता है, चाहे वो बढ़े, समान रहे या फिर घटे। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या है उत्पत्ति वृद्धि नियम। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि उत्पत्ति वृद्धि नियम की जब हम बात करते हैं तो उत्पादन के साधनों में हम जिस अनुपात में परिवर्तन करते हैं उससे कहीं अधिक अनुपात में हमको उत्पादन बढ़ा हुआ मिलता है। अब आइए देखते हैं उत्पत्ति वृद्धि नियम क्या है और ये क्यों लागू होता है। उत्पत्ति वृद्धि नियम के लागू होने के कारणों की अगर हम बात करें तो सबसे पहली बात है कि यहाँ पे साधन जो होते हैं अविभाज्य होते हैं। स्थायी साधनों की जब हम बात करते हैं, जैसे भूमि है या पूंजी की हम बात करें तो मशीनें हैं, इनकी अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अविभाज्य होती है, इनको हम भूमि को या मशीनों को हम विभाजित नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं हमको इन स्थिर साधनों को वास्तव में स्थिर ही रखना पड़ता है और बाकी जो ऐसे साधन हमको ढूंढने पड़ते हैं जो परिवर्तनशील हो, जिनमें परिवर्तन आसानी से किया जा सके, तो उन साधनों को हम परिवर्तित करते हैं, यानी कि उनकी संख्या में हम उत्पादन के दौरान कमी या वृद्धि कर सकते हैं।
वैसे ही अगर हम दूसरे कारण की बात करें तो एक सर्वोत्तम संयोग के बारे में हम देखते हैं कि जो उत्पादन करता होता है वो प्रयास करता है कि उत्पादन के जो पाँचों साधन है, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस, उनका कुछ इस प्रकार संयोग स्थापित करे कि वो अपने उत्पादन के उद्देश्य को प्राप्त कर सके, यानी कि पाँचों का वो सर्वोत्तम संयोग हो सके, ऐसा प्रयास करता है। तीसरे इसके हम कारण की बात करें तो इससे हमको बड़े पैमाने की बचत प्राप्त होती है। अगर हम अन्य साधनों को स्थिर रखते हैं, श्रमिकों की संख्या में वृद्धि कर देते हैं, तो हो सकता है कि उत्पादन लागत बढ़े, बढ़नी ही चाहिए उत्पादन लागत, लेकिन उत्पादन लागत बढ़ाकर हम कहीं ना कहीं उत्पादन में भी वृद्धि करते हैं, तो यहाँ पर हमको बचत जो प्राप्त होती है उन्हें हम बड़े पैमाने की बचत कह सकते हैं। वैसा ही इसके अगले कारण की हम बात करें तो यहाँ पर नवीन तकनीकों का प्रयोग करने के कारण या सर्वोत्तम संयोग को प्राप्त करने के कारण कई बार कुछ नए-नए वैज्ञानिक आविष्कार भी होते रहते हैं। ठीक उसी तरह देखा जाए तो श्रम विभाजन का लाभ यहाँ पर प्राप्त होता है। जब हम उत्पादन के अन्य साधनों को स्थिर रखते हैं और श्रमिकों की संख्या में हम वृद्धि करते हैं तो श्रमिकों को उनकी योग्यता, उनकी कार्यक्षमता के अनुसार अलग-अलग काम का जब हम विभाजन करते हैं तो उनके अंदर जो योग्यता है उसका लाभ उत्पादक को मिल पाता है, यानी कि यहाँ पर श्रम विभाजन का लाभ भी प्राप्त हो सके, इस कारण से भी उत्पत्ति वृद्धि नियम लागू होता है। अब अगर हम बात करें कि इसकी सीमाएँ क्या हैं, क्या दोष हैं इसके, तो हम देखते हैं कि सबसे पहली बात तो ये है कि जब उद्योगों का हम विस्तार करते हैं, उद्योगों के विस्तार के कंडीशन में कहीं ना कहीं उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है, क्योंकि जब हम उद्योगों का विस्तार करते हैं तो वहां पर हम उत्पादन के अतिरिक्त इकाइयों का प्रयोग करते हैं। कई बार हम अन्य साधनों को स्थिर रखकर किसी एक में परिवर्तन करते हैं, यानी कि वृद्धि करते हैं, और कई बार हम पूरा का पूरा पैमाना ही परिवर्तित कर देते हैं, यानी कि पाँचों साधनों में हम वृद्धि कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक, जैसे कि हमने ग्राफ में देखा पहले कि एक निश्चित समय तक तो हमको उत्पादन में वृद्धि मिलती है, फिर कहीं ना कहीं समता वाला नियम आ जाता है कि समान मात्रा में ही वृद्धि होती है, लेकिन फिर भी हम अतिरिक्त इकाइयों का प्रयोग करते जाते हैं तो एक कंडीशन ऐसे आती है जब जितना हमने साधनों में वृद्धि किया था उससे कम मात्रा में हमको उत्पादन प्राप्त होने लगता है। तो ये एक इसका दोष है। दूसरी अगर हम बात इसकी सीमाओं की करें तो हम देखते हैं कि पूर्ति जब सीमित होती है, किसी भी साधन की पूर्ति जब सीमित होती है तो उस कंडीशन में उसकी, उस वस्तु की कीमत उस समय बाजार में बहुत अधिक बढ़ जाती है। अब इसकी पूर्ति को बराबर करने के लिए या मांग के अनुसार उसको एडजस्ट करने के लिए कहीं ना कहीं उत्पादन बढ़ाना पड़ता है, और अगर उत्पादन बढ़ाना है तो वहां पर हमको इन परिवर्तनशील अनुपातों का नियम लागू करना पड़ता है।
और अगर लागू करते हैं तो कहीं ना कहीं आगे चलकर फिर वही फ़र्स्ट पॉइंट वाली बात होती है कि उत्पादन बढ़ने के साथ साथ एक समय ऐसा आता है जब उत्पादन में कमी होने लगती है। तीसरी अगर हम इसकी सीमाएँ, सीमाओं की बात करें तो कई बार जब हम उत्पादन के अन्य साधनों को स्थिर रखते हैं और तकनीकों या मशीनों का प्रयोग करते हैं, अगर वे मशीनें पुरानी हैं तो कई बार ऐसा होता है कि जितना हमको आउटपुट नहीं मिल रहा है उससे ज़्यादा खर्चा हमको मशीनों की घिसावट या बनावट उनको रिपेयर कराने में लग जाता है। तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं नियम लागू नहीं हो पाता है। आइए इस पूरी प्रक्रिया को एक ग्राफ और टेबल के द्वारा और अधिक अच्छे से समझें।
उत्पत्ति वृद्धि नियम की धारणा की व्याख्या करने के लिए हम इस तालिका का प्रयोग कर सकते हैं। इस तालिका में हम देखते हैं कि परिवर्तनशील साधनों की इकाइयों में उत्तरोत्तर वृद्धि का कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ता है। जब हमने परिवर्तनशील साधन की एक इकाई का प्रयोग किया तो कुल उत्पादन 10 यानी कि औसत उत्पादन भी 10 और सीमांत उत्पादन भी 10 प्राप्त होता है। परिवर्तनशील साधनों की दूसरी इकाई का प्रयोग करने पर कुल उत्पादन 10 से बढ़कर 24 हो जाता है। यानी कि औसत उत्पादन अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो 24 को जब हम 2 से डिवाइड करते हैं तो औसत उत्पादन हमको 12 मिलता है। और अगर हम सीमांत उत्पादकता की बात करें तो 10 माइनस चौबीस, क्योंकि उत्तरोत्तर अतिरिक्त इकाई से जो हमको उत्पादन मिलता है वही सीमांत उत्पादन है, तो 10 माइनस चौबीस ये 14 हो जाता है। वैसे ही जब हम श्रम की तीसरी इकाई का प्रयोग करते हैं तो कुल उत्पादन बढ़कर 24 से 48 हो जाता है। औसत उत्पादन यानी कि 48 को जब हम 3 से डिवाइड करते हैं तो 16 हो जाता है और सीमांत उत्पादकता निकालने के लिए हम 24 माइनस अड़तालीस करते हैं तो सीमांत उत्पादकता 24 हो जाती है। इसी प्रकार जब हम श्रम की चौथी और पांचवी इकाई का प्रयोग करते हैं तो कुल उत्पादन 80 और उसके बाद 120 हो जाता है, औसत उत्पादन 20 और फिर 24 हो जाता है और सीमांत उत्पादन 32 और 40 हो जाता है। यानी इस पूरी तालिका से एक बात तो स्पष्ट है कि जैसे जैसे उत्पत्ति के साधनों में वृद्धि की जाती है वैसे वैसे सीमांत उत्पादकता, कुल उत्पादकता और औसत उत्पादकता में वृद्धि होती है। इस पूरे तालिका के आंकड़ों को अगर हम देखते हैं तो स्पष्ट हो जाता है कि साधनों को जिस अनुपात में बढ़ाया जाता है उसकी तुलना में उत्पादन में कई गुना वृद्धि होती है। इसे ही हमने उत्पत्ति वृद्धि नियम की धारणा में पढ़ा था। अब अगर हम इस तालिका को एक ग्राफ द्वारा प्रदर्शित करें तो हम देखते हैं कि ओ एक्स पर हमने परिवर्तनशील साधनों की इकाइयों को लिया है और ओ वाई अक्ष पर हमने औसत और सीमांत उत्पादकता को लिया है।
अगर उत्पत्ति वृद्धि नियम लागू होने की दशा में हम इस ग्राफ का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि जब बात हम कुल उत्पादकता की करते हैं तो हम देखते हैं कि जैसे जैसे साधनों की मात्रा बढ़ाई जा रही है वैसे वैसे कुल उत्पादन उत्तरोत्तर बढ़ता जा रहा है, जिसे हम टीपी से प्रदर्शित करते हैं। औसत उत्पादकता की हम बात करते हैं तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जैसे जैसे परिवर्तनशील साधनों की इकाइयाँ बढ़ा, बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे क्योंकि कुल उत्पादन में वृद्धि हुई है तो साथ साथ औसत उत्पादन भी बढ़ा है और उसके साथ साथ सीमांत उत्पादकता भी बढ़ती गई है। तो ये यही वो प्रथम अवस्था है जब साधनों में उत्तरोत्तर वृद्धि करने पर जो उत्पादन है उसमें भी उसी अनुपात में, उससे बढ़ी हुई अनुपात में वृद्धि हमको देखने को मिलती है। इस पूरे रेखा चित्र से एक बात और स्पष्ट हो जाती है कि जैसे जैसे उत्पादन के साधनों यानी कि श्रम में हमने वृद्धि की, वैसे वैसे कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन बढ़ता गया। यानी कि रेखा चित्र में ए सी और एम सी औसत एवं सीमांत लागत की रेखाएँ हैं। जैसे जैसे उत्पादन बढ़ता है वैसे वैसे सीमांत और औसत लागत की रेखाएँ जो है वो घटती जाती हैं। यानी इस पूरे चित्र से यह भी स्पष्ट होता है कि जिस तेज़ी से सीमांत लागतें गिरती है उसकी तुलना में औसत लागत थोड़ी कम तेज़ी से गिरती है, जैसे कि एम सी और ए सी में दर्शाया गया है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार हम उत्पत्ति के साधनों में जब वृद्धि करते हैं तो उसके साथ साथ यानी उससे अधिक अनुपात में जो प्राप्त होने वाला उत्पादन है वो हमको बढ़ा हुआ मिलता है। अब हम बात अगर उत्पत्ति समता नियम की करें तो जैसे कि नाम से स्पष्ट है समता, यानी कि जिस अनुपात में हम उत्पत्ति के साधनों में वृद्धि करते हैं बराबर उसी अनुपात में हमको उत्पादन में वृद्धि प्राप्त होती है। इस पूरी प्रक्रिया को आइए एक टेबल और ग्राफ के द्वारा और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
प्रोफेसर स्टिगलर के अनुसार जब कभी भी उत्पादन साधनों को एक दिए हुए अनुपात में बढ़ाया जाता है तो उत्पादन उसी अनुपात में बढ़ता जाता है। प्रोफेसर मार्शल के अनुसार जब उत्पादन के समस्त साधनों में एक दिए हुए अनुपात में वृद्धि कर दी जाती है तो उत्पत्ति उसी अनुपात में बढ़ जाती है। उत्पत्ति समता नियम को इस तालिका द्वारा हम और अधिक अच्छे से समझ सकते हैं। इस पूरी तालिका में श्रम की उन इकाइयों को दिया गया है जिसमें हमने उत्तरोत्तर वृद्धि की है। कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन के बारे में जानकारी है। इस तालिका में हम देखते हैं कि जैसे जैसे हम श्रम की अतिरिक्त इकाइयों में वृद्धि करते जाते हैं वैसे वैसे कुल उत्पादन पहले 10, फिर 20, फिर 30, 40 और 50 बढ़ता जाता है।
कुल उत्पादन के बार बार बढ़ने पर भी औसत उत्पादन समान रहता है, क्योंकि जब कुल उत्पादन 10 था, तब हमने श्रम की केवल एक इकाई का प्रयोग किया था। जब हम श्रम की दूसरी इकाई का प्रयोग करते हैं तो कुल उत्पादन 20 होता है और 20 को अगर हम दो से डिवाइड करते हैं तो औसत उत्पादन हमको 10 मिलता है। जब हम श्रम की तीसरी इकाई का प्रयोग करते हैं तो कुल उत्पादन 30 होता है। 30 को जब हम तीन से डिवाइड करते हैं तो हमको औसत उत्पादन 10 मिलता है। इस प्रकार हम देखते जाते हैं कि औसत उत्पादन जो है वो श्रम की इकाई में वृद्धि के साथ साथ समान बना रहता है। अब क्योंकि औसत उत्पादन समान बना है, कुल उत्पादन के आधार पर जब हम सीमांत उत्पादन निकालेंगे तो हम सीमांत उत्पादन में भी देखेंगे कि वो भी प्रत्येक स्तर पर समान है, यानी कि पहले 10 है, फिर हम दूसरी स्थिति में निकालेंगे 20 माइनस दस तो 10 ही आएगा, 30 माइनस बीस तो भी 10 आएगा, 40 माइनस तीस तो भी 10 आएगा और 50 माइनस चालीस करेंगे तो भी 10 ही आएगा। ये पूरी तालिका हमको बताती है कि ये एक ऐसी दशा है जब यहाँ पर उत्पत्ति समता नियम या समता लागत नियम लागू होता है। एक रेखा चित्र से अगर हम इसको समझेंगे तो हम देखते हैं कि ओ एक्स अक्ष पर हम श्रम की मात्रा ले लिए और ओ वाई अक्ष पर हमने उत्पादन को ले लिया। यहाँ पर कुल मिलाकर श्रम की प्रत्येक इकाई में वृद्धि के साथ साथ औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन क्योंकि समान है, हालाँकि कुल उत्पादन में उत्तरोत्तर वृद्धि हुई है। अगर हम टीपी वक्र का निर्माण करते हैं तो उत्तरोत्तर वृद्धि के कारण कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है, लेकिन हम औसत और सीमांत उत्पादकता की बात करते हैं तो दोनों समान होने के कारण हमको एक ओ एक्स अक्ष के समानांतर रेखा ए बी मिलती है जो कि उत्पत्ति समता नियम को प्रदर्शित करती है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जैसे जैसे हम उत्पादन के साधनों में वृद्धि करते गए, लगभग उतने ही अनुपात में हमको उससे होने वाला उत्पादन प्राप्त हुआ। अब आइए हम देखते हैं कि उत्पत्ति या उत्पादन ह्रास नियम क्या है। नाम से स्पष्ट है, कमी हो रही है, घटौती हो रही है यहाँ पर, यानी कि उत्पादन के साधनों में हम वृद्धि तो कर रहे हैं, लेकिन उससे प्राप्त होने वाला उत्पादन न तो अधिक हो रहा है न समान हो रहा है, बल्कि और घट जा रहा है। आइए इस पूरी प्रक्रिया को एक ग्राफ और टेबल के द्वारा समझें।
प्रोफेसर मार्शल के अनुसार यदि कृषि कला में कोई सुधार ना हो तो भूमि पर उपयोग की जाने वाली पूंजी एवं श्रम की मात्रा में वृद्धि करने से उत्पादन में सामान्यतः अनुपात में कम वृद्धि होती है।
श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के शब्दों में उत्पत्ति ह्रास नियम यह बताता है कि यदि उत्पत्ति के किसी एक साधन की मात्रा को स्थिर रखा जाए तथा अन्य साधनों की मात्रा में उत्तरोत्तर वृद्धि की जाए तो एक बिंदु के बाद उत्पादन में घटती हुई दर से वृद्धि होती है। उत्पत्ति ह्रास नियम को अगर हम इस तालिका के द्वारा प्रदर्शित करें तो हम देखते हैं कि श्रम की उत्तरोत्तर इकाइयों में वृद्धि के साथ-साथ उत्पादन में भी वृद्धि होती है, लेकिन औसत उत्पादन में वृद्धि के साथ-साथ एक समय के बाद कमी आने लगती है और लगभग वैसे ही सीमांत उत्पादकता भी घटती जाती है। जैसे कि इस टेबल में हम देखते हैं कि जब हमने श्रम की पहली इकाई का प्रयोग किया तो कुल उत्पादन 10, दूसरी इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पादन 19, तीसरी इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पादन 27, चौथी इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पादन 33 और पांचवी इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पादन 37 प्राप्त होता है। कुल उत्पादन को अगर हम श्रम की इकाइयों की संख्या से भाग देंगे तो हमें औसत उत्पादन मिलेगा, जो कि पहली इकाई के प्रयोग पर 10, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 9.5, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 9, चौथी इकाई के प्रयोग पर 8.25 और पांचवी इकाई के प्रयोग पर 7.4 होगा। इसी तरह से कुल उत्पादन के आधार पर अगर हम सीमांत उत्पादकता की बात करें तो पहली इकाई के प्रयोग पर 10, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 19 माइनस दस करेंगे तो 9, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 27 माइनस उन्नीस यानी कि 8, चौथी इकाई के प्रयोग पर 33 माइनस सत्ताईस यानी कि 6 और पांचवी इकाई के प्रयोग पर सैंतीस माइनस तैंतीस करने पर 4 सीमांत उत्पादकता आएगी। यानी कि इस पूरी तालिका से एक बात तो स्पष्ट है कि जैसे जैसे हम श्रम की इकाइयों में वृद्धि करते जा रहे हैं, कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन घटते जा रहे हैं, यानी कि घटती हुई दर से प्राप्त हो रहे हैं, ऐसा भी हम कह सकते हैं। इसके आधार पर अगर हम एक रेखा चित्र का निर्माण करते हैं तो ओ एक्स अक्ष पर हम श्रम की इकाइयां और ओ वाई अक्ष पर हम औसत और सीमांत उत्पादकता को रखते हैं। केवल औसत और सीमांत उत्पादकता के आधार पर अगर हम एक वक्र बनाएं तो हम देखते हैं कि किस प्रकार औसत उत्पादन में श्रम की इकाइयों को जैसे जैसे हम बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे उसमें कमी होती जा रही है। यानी पहली इकाई के प्रयोग पर औसत उत्पादन 10, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 9.5, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 9, चौथी इकाई के प्रयोग पर 8.25 और पांचवी इकाई के प्रयोग पर 7.4 हो जाता है। यहाँ पर हमको जो औसत उत्पादन वक्र यानी कि एपी वक्र जो प्राप्त होता है वो किस तरह से बाएं से दाएं नीचे गिरता हुआ दिख रहा है।
अब जब अगर हम सीमांत उत्पादन वक्र की बात करें तो हम देखते हैं कि पहली इकाई के प्रयोग पर सीमांत उत्पादन 10, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 9, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 8, चौथी इकाई के प्रयोग पर 6 और पांचवी इकाई के प्रयोग पर कम होकर 4 हो जाता है। यानी कि यहाँ पर हमने एमपी जो मार्जिनल वक्र का हमने यहाँ पर निर्माण किया वो भी बाएँ से दाएँ नीचे गिरती ओर गिरती हुई अवस्था में प्राप्त होता है, जो कि ये बताता है कि किस प्रकार अन्य साधनों को अगर स्थिर रखकर किसी एक साधन की उत्तरोत्तर इकाई में हम वृद्धि करते जाते हैं तो एक ऐसी स्थिति भी आती है जब औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन धीरे-धीरे घटने लगते हैं।
तो आपने देखा कि उत्पादन की इस पूरी प्रक्रिया में कई बार ऐसी दशा भी आ जाती है जब हम उत्पादन के साधनों में परिवर्तन तो करते हैं, यानी कि वृद्धि तो करते हैं, लेकिन फिर भी उससे प्राप्त होने वाला उत्पादन हमको घटती हुई दशा में प्राप्त होता है। अब अगर हम बात इनकी मान्यताओं की करें, उत्पत्ति ह्रास नियम की क्या मान्यता है, किन मान्यताओं पर आधारित है ये, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उत्पादन की तकनीकों में परिवर्तन नहीं होता। ये इस मान्यता पर आधारित है कि हम उत्पादन के साधनों में तो परिवर्तन कर सकते हैं, भूमि की मात्रा को हम अगर दीर्घकाल की बात करें तो भूमि की मात्रा को हम बढ़ा या घटा सकते हैं, पूंजी को हम कम ज्यादा कर सकते हैं, श्रमिकों की संख्या में हम वृद्धि कर सकते हैं या कमी कर सकते हैं। लेकिन जो तकनीकें होती है, पहले भी हमने पढ़ा था कि जो विधियां होती है, उत्पादन की जो विधियां होती है वो परिवर्तनशील नहीं होती। अन्य साधनों में परिवर्तन करने के बाद हमको उन्हीं पुरानी तकनीक या विधियों का प्रयोग करना है। वैसे अगर हम इसके दूसरी मान्यता की बात करें तो हम देखते हैं कि कुछ साधनों को स्थिर रखकर, बार-बार हमने इस पॉइंट्स को दोहराया कि उत्पत्ति के जब हम यहाँ पर परिवर्तनशील अनुपातों का नियम लागू करते हैं तो उत्पत्ति के अन्य साधन को स्थिर रखकर, यानी कि पांच साधनों में से बाकी सबको, चारों को स्थिर रखकर किसी एक में हम वृद्धि करते हैं। जैसे कि हमने पिछले उदाहरणों में देखा कि भूमि, पूंजी, संगठन और साहस में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया गया, लेकिन श्रमिकों की संख्या में हमने वृद्धि की। तो ये भी एक मान्यता है कि किसी एक में ही वृद्धि करना है, अन्य साधनों को स्थिर रखना है। साथ ही हम इसमें देखते हैं कि परिवर्तनशील इकाइयां जो होती है वो समरूप हो। जैसे हमने एग्जाम्पल देखा कि श्रमिकों की संख्या में वृद्धि करनी है तो समरूपता हो, इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए, यानी कि वो जो नए श्रमिक यहाँ लाए जा रहे हैं वो उसी योग्यता, उसी दक्षता के हों जिनका, जो श्रमिक पहले से ही वहां पर काम कर रहे हैं, तो समरूपता होनी भी जरूरी है। उसके बाद हम इसकी मान्यताओं की बात करें तो हम देखते हैं कि इनका ये जो नियम है इसका संबंध वस्तु के मूल्य से नहीं होता बल्कि मात्रा से होता है।
जब हम उत्पादन में वृद्धि के साधनों को देखते हैं, उनकी गणना करते हैं, तो हम ये नहीं देखते कि पहले जिन श्रमिकों को हम पेमेंट करते थे वो एक लाख रुपए के पेमेंट में वो सारे श्रमिक काम करते थे, अब हम पाँच तीन या चार लाख रुपए अतिरिक्त पेमेंट करके और श्रमिक ला लें। हम देखते हैं कि मात्रा कितनी है। जैसे पहले सौ श्रमिक काम कर रहे थे तो अब 110 श्रमिक काम करेंगे, यानी श्रमिकों की मात्रा 10 श्रमिक एक्स्ट्रा उसमें आ जाएँगे। तो कहीं ना कहीं यह जो नियम है ये मूल्य पर नहीं आधारित है बल्कि मात्रा पर आधारित है। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर उत्पादन के पूरे पैमाने को स्थिर मान लिया गया है, यानी कि दीर्घकालीन वाली जो अवस्था है उसको स्वीकार किया गया है। ये मान लिया गया है कि कुछ जो परिवर्तनशील इकाइयां हैं सिर्फ उसमें परिवर्तन किया जा सकता है, बाकी पूरे के पूरे पैमाने को स्थिर माना जाएगा। तो ये तो थी इनकी मान्यताओं की बात। अब अगर हम देखें कि लागू क्यों होते हैं, ये जो उत्पत्ति ह्रास नियम है ये क्यों लागू होता है, क्या कारण है उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होने के, तो हम देखते हैं कि पहले भी हमने देखा इसकी मान्यताओं में कि एक साधन को ही हम परिवर्तित करते हैं, बाकी जो साधन है वो यहाँ पर स्थिर रहते हैं। जैसे हमने अगर श्रमिकों की संख्या में परिवर्तन किया तो भूमि पूंजी संगठन साहस को हमने स्थिर रखा हुआ था। तो ये भी एक कारण है कि इसलिए भी लागू होता है कि बाकी तो साधन स्थिर है, केवल एक अगर साधन में वृद्धि कर दी जाए तो बराबर मात्रा में उसी अनुपात में उत्पादन में भी वृद्धि हो जाए, ऐसा संभव नहीं होता है। दूसरा कारण इसका हम कह सकते हैं कि उत्पादन के जो साधन है वो सीमित होते हैं। हम प्रयास तो करते हैं उत्पादन के साधनों में वृद्धि करने में, लेकिन अल्पकाल में ही हम सब में वृद्धि कर दें, यानी कि पूरा का पूरा पैमाना ही चेंज कर दे, भूमि भी बढ़ा दें, पूंजी भी बढ़ा दे, संगठनकर्ताओं में भी वृद्धि कर दे, ऐसा संभव हो नहीं पाता है। साधन जो होते हैं बहुत सीमित होते हैं, किसी सबको स्थिर रखकर किसी एक हाथ में वृद्धि की जा सकती है। तो पांच साधनों में किसी एक में ही कुछ चेंजेस करना है, वृद्धि करना, बाकी सबको स्थिर रखना, ये भी कहीं ना कहीं कारण बनता है उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होने का। वैसे अगर हम इसके तीसरे कारण की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि साधन स्थानापन्न नहीं होते। अगर हम इन पांचों साधनों को देखें तो हम भूमि को पूंजी से रिप्लेस नहीं कर सकते, स्थानापन्न नहीं है वो। या हम ये नहीं कह सकते कि पूंजी के बदले हम श्रमिक ज्यादा रख लें, या हम ये नहीं कह सकते कि संगठनकर्ताओं की संख्या कम है तो श्रमिकों को उससे एडजस्ट कर लें। पांचों साधनों का हमने पहले भी देखा था कि अपने आप में एक अलग-अलग महत्व है, कोई भी साधन एक दूसरे के स्थानापन्न नहीं है, यानी कि आपको जिस साधन की जरूरत है उसी को आपको लेकर यहाँ पर आना होगा। तो ये भी कहीं ना कहीं कारण बनता है। ऐसे ही हम इसके अगले कारण की बात करें तो उत्पादन की अमितव्ययिताएं, यानी कि जब हम बहुत सारी इकाइयों का प्रयोग एक साथ करते हैं, बहुत सारे साधनों का प्रयोग एक साथ करते हैं, और जब हम चार को स्थिर रखकर किसी एक में वृद्धि करते हैं तो जाहिर सी बात है कि पहले हम जो पेमेंट उनको करते थे, पहले जो हमारा उत्पादन का खर्च या लागत हमारी आती थी, जाहिर सी बात है कि अब वो बढ़ेगी, अब उत्पादन का जो लागत है पहले की अपेक्षा बढ़ जाएगा, तो कहीं ना कहीं अमितव्ययी भी सिद्ध होता है।
अब आइए देखते हैं कि ये उत्पत्ति ह्रास नियम उत्पादन के किन-किन क्षेत्रों में लागू होता है। सबसे पहली बात अगर हम करें तो कृषि के क्षेत्र में ये लागू होता है। कैसे कि जब मनुष्य सबसे पहले जब खेती करना प्रारंभ करता है तो सबसे जो उर्वरा भूमि होती है उस पर वो खेती करने का प्रयास करता है। जब बहुत उर्वरा भूमि पर वो खेती करता है तो जितना वो उसमें लागत लगाता है उससे कहीं ज्यादा मात्रा में उसको उत्पादन मिलता है। धीरे-धीरे जब उस भूमि की उर्वरता कम होने लगती है तो जितनी लागत उस भूमि पर लगाई गई रहती है उससे कम मात्रा में उत्पादन प्राप्त होने लगता है। तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि कृषि का जो व्यवसाय है वहां पर भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। दूसरी अगर हम इसके क्षेत्र की बात करें तो हम देखते हैं कि निर्माणी उद्योगों में भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। जाहिर सी बात है, चाहे वो निर्माणी उद्योग हो या कोई भी उद्योग हो, उत्पत्ति के जो पांच अनिवार्य साधन है उनकी जरूरत पड़ती है। तो इन पांचों साधनों पर हम जो व्यय करते हैं वो व्यय कहीं ना कहीं उत्पादन लागत का ही भाग है। अब जब हम इन साधनों में वृद्धि करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उत्पादन लागत बढ़ेगी। अब यहाँ पर अगर स्टार्टिंग में जब उत्पादन लागत बढ़ती है तो साथ में उत्पादन भी बढ़ता है। एक समय के बाद वो कहीं ना कहीं लागत के बराबर हो जाता है और लगातार जब हम उस पर वृद्धि करते जाते हैं, साधनों में वृद्धि करते जाते हैं, तो वहां पर भी हमको उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। तीसरी बात अगर हम करें खनिज उद्योगों की, तो हम देखते हैं कि जो खदानें होती हैं वहां पर बहुत से मजदूर लगे हुए होते हैं, हम उत्खनन करते हैं उनका खनिजों का, और जैसे जैसे उसकी गहराई बढ़ती जाती है वैसे वैसे क्या है, मजदूरों की संख्या भी बढ़ानी पड़ती है। गहराई बढ़ने से और ज़्यादा हमको मशीनों का प्रयोग और ज़्यादा मजदूरों का प्रयोग करना पड़ता है। तो होता क्या है कि लागत तो यहाँ पर बढ़ती जाती है, लेकिन उत्पादन या तो पहले जैसा ही रहता है, समान रहता है, या फिर धीरे-धीरे वो कम होने लगता है। तो खनिजों का जो व्यवसाय है वहां पर भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। अब अगर हम बात करें लकड़ी काटने के उद्योगों की, तो लकड़ी काटने के जो उद्योग है वहां पर भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। जब लकड़ी काटने का व्यवसाय किया जाता है, लकड़ी काट कर लाया जाता है, तो कहीं ना कहीं जंगलों तक जाना, वहां से लकड़ी काट कर लाना, ये सारे जो व्यय होते हैं वो लकड़ी कटी हुई लकड़ी के जो मूल्य होते हैं उनमें जुड़ते जाते हैं। तो जैसे जैसे जंगलों की दूरियां बढ़ती जाती है वैसे वैसे लकड़ी का जो लागत है वो भी बढ़ती जाती है, और कहीं ना कहीं एक समय ऐसा आता है जब लागत ज़्यादा हो जाती है और उससे प्राप्त होने वाला मूल्य जो है वो कम हो जाता है। तो उस स्थिति में इस व्यवसाय में भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है।
अब अगर हम बात करते हैं मछली पालन उद्योग की, तो मछली पालन उद्योग में भी हम देखते हैं कि पहले जब उसको हम प्रारंभ करते हैं तब तो बहुत अधिक मात्रा में मछली हम पकड़ पाते हैं, उतने ही श्रमिक हम लगाते हैं जितनी हमको ज़रूरत होती है। लेकिन धीरे-धीरे जब मछलियों की संख्या अगर वहाँ पर कम होने लगती है तो उतने ही मजदूर हैं, उतनी ही हमको वहाँ पे तकनीकें यूज़ करनी पड़ रही है, लेकिन उत्पादन जो होता है यानी कि मछली पकड़ने की मछलियों की जो संख्या होती है वो धीरे-धीरे कम होने लगती है। तो कहीं ना कहीं एक अवस्था ऐसी आ जाती है जब लागत बहुत ज़्यादा और उससे प्राप्त होने वाला जो उत्पादन होता है वो घटने लगता है या समान होने लगता है या अपेक्षाकृत कम दर में मिलता है। तो यहाँ पर भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। मकान बनाने के व्यवसाय की अगर हम बात करें तो यहाँ भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। जब हम फर्स्ट फ्लोर बनाते हैं तो वहाँ पर उतने ही मजदूरों के द्वारा वो कम समय में बन पाता है या उसकी लागत कम आती है। लेकिन जैसे जैसे हम second floor, third floor, fourth floor बनाते जाते हैं तो क्योंकि सामान को हमको जो मटेरियल है भवन बनाने का उसको हमको ऊपर ले जाना होता है, तो मजदूरों की संख्या में हमको वृद्धि करनी पड़ती है, तो यहाँ पर मकान बनाने की जो लागत है वो बढ़ जाती है। तो ये कुछ ऐसे व्यवसाय हैं जहाँ पर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। अब अगर हम इसके महत्व की बात करें कि उत्पत्ति ह्रास नियम का क्या महत्व है, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि ये उत्पादन के प्रत्येक क्षेत्र में लागू होता है, चाहे वो विनिर्माण संबंधी हो, मछली पालन, कृषि उद्योग से संबंधित हो, किसी भी प्रकार के उद्योग हो, सब जगह ऐसा होता है कि पहले उत्पादन के साधनों को बढ़ाने से उत्पादन में वृद्धि होती है, फिर वो वृद्धि के अनुपात में समान हो जाता है और उस समय भी अगर हम वृद्धि करते जाते हैं उत्पादन के साधनों में तो कहीं ना कहीं वो घटती हुई अवस्था में मिलता है। तो हम ये कह सकते हैं कि इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि ये प्रत्येक प्रकार के उत्पादन के क्षेत्र में लागू होता है। दूसरी बात अगर हम करते हैं तो माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत का आधार है। माल्थस ने अपने जनसंख्या सिद्धांतों में जिन बातों का प्रतिपादन किया है, आगे के अध्यायों में हम उसे और विस्तार से पढ़ेंगे, वो कहीं ना कहीं उत्पत्ति ह्रास नियम पर ही लागू, पर ही आधारित है। वैसे ही रिकार्डो की लगान सिद्धांत पर भी आधारित है। रिकार्डो ने भी माना है, आगे हम और विस्तार से इसका अध्ययन करेंगे। एक शॉर्ट में हम देख लेते हैं कि रिकार्डो का मानना है कि मनुष्य जब खेती करना प्रारंभ करता है तो सबसे पहले वो बहुत अच्छी भूमि पर खेती करता है, फिर उससे कम अच्छी और फिर उससे कम, यानी कि जब वो सबसे अच्छी भूमि पर खेती करना प्रारंभ करेगा तो जाहिर सी बात है कि उसको बहुत अच्छा उत्पादन मिलेगा। फिर उससे थोड़ी कम अच्छी भूमि पे थोड़ा कम उत्पादन मिलेगा और जो सबसे निम्न स्तर की भूमि है उस पर और कम उत्पादन मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये बैलेंस उसी तरह आ जाएगा जैसे उत्पत्ति ह्रास नियम का है, यानी कि पहले जिस जिस साधन जितने वो साधन बढ़ाया उसके अनुपात में उसको वृद्धि जो हुई उत्पादन में बढ़ती हुई अवस्था में हुई, फिर समान हुई और फिर घट गई। तो कहीं ना कहीं उत्पत्ति ह्रास नियम भी रिकार्डो का जो लगान सिद्धांत है उससे भी मैच करता है, उस पर भी आधारित है।
चौथे हम इसके महत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि जीवन स्तर के निर्धारण में सहायक होता है। कहीं ना कहीं प्रत्येक मनुष्य का जो जीवन स्तर होता है, प्रत्येक मनुष्य जो सोचता है वो अपना स्तर इसी प्रकार निर्धारित करता है कि जो भी उसको आय प्राप्त हो रही है उससे वो अपने सभी सबसे जरूरी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, फिर कम जरूरी और उसके बाद जो बहुत बिल्कुल जरूरी उसके लिए नहीं है, अगर पैसे बचते हैं तो उन आवश्यकताओं की भी वो पूर्ति करता है। तो कहीं ना कहीं ये दोनों सिद्धांत भी आपस में मैच करते हैं। वैसे ही आविष्कारों को जन्म देता है, ये जो सिद्धांत है आविष्कारों को जन्म देता है। हमने देखा कि किस प्रकार उत्पादन के साधनों में जब वृद्धि की जाती है तो ज़्यादा उत्पादन मिल सके, इसके लिए समय-समय पर नए वैज्ञानिक आविष्कार, नई तकनीकों का प्रयोग या खोज किया जाता रहा है। तो कहीं ना कहीं इससे नए आविष्कार भी होते हैं। उसी प्रकार दैनिक महत्व भी है। हम अपने दैनिक जीवन में जिन कार्यों को करते हैं उनको भी हम देखते हैं। जैसे हमने आ, इसके पहले भी अध्ययन किया था कि उपयोगिता जो होती है वो मनुष्य की एक ऐसी मनोवैज्ञानिक धारणा है कि जिस सामान को वो प्रयोग करता है उससे जब वो स्टार्टिंग में उसका उपयोग करता है तो उसको बहुत उपयोगिता प्राप्त होती है, फिर धीरे-धीरे उसकी उपयोगिता क्या होती है, घटने लगती है, कम होने लगती है और एक समय ऐसा आता है जब ऋणात्मक उपयोगिता प्राप्त होती है। इस पूरे ग्राफ को हमने पिछले अध्याय में बहुत अच्छे से समझा है। तो अगर इस नियम को हम वहां पर अप्लाई करें तो हम देखते हैं कि ये दोनों नियम एक दूसरे से मैच करते हैं, यानी कि दैनिक जीवन में हम जिन चीजों का प्रयोग करते हैं कहीं ना कहीं वहां पर भी उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है। अब हम अगर बात करें पैमाने के प्रतिफल की, पैमाने के बारे में हमने देखा कि पैमाना क्या है। पहले हमने देखा कि जो उत्पत्ति के साधन है वो दो भागों में बटे हुए हैं, स्थिर और उसके बाद परिवर्तनशील। स्थिर साधन जो है उनमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता या फिर दीर्घकाल में परिवर्तन होता है। जैसे मशीनें हैं, भूमि है, भवन है, ये ऐसे साधन हैं जिसमें जिनको बढ़ाने के लिए थोड़े से समय की आवश्यकता होती है, यानी कि दीर्घकाल में इनको परिवर्तित किया जा सकता है। लेकिन कुछ साधन ऐसे होते हैं जिनमें हम जल्दी से परिवर्तन कर सकते हैं, जैसे मजदूरों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है। तो वास्तव में जब एक को स्थिर रखकर या एक साधन में वृद्धि करके बाकी को स्थिर रखा जाता है तो वो परिवर्तनशील अनुपातों का नियम वहां पर लागू होता है। लेकिन जब पूरा का पूरा पैमाना बदलना हो, यानी कि जब पांचों साधनों को बदलना हो, उत्पत्ति के जो साधन है उन सब साधनों में परिवर्तन करना हो, उन सब साधनों में वृद्धि करनी हो, तो पूरा का पूरा उत्पादन को जो पैमाना होता है उसको परिवर्तित करना पड़ता है। और जब इस उत्पादन के पैमाने को पूरा चेंज कर दिया जाता है तो उसके बाद उत्पादन में क्या चेंज आया, क्या परिवर्तन आया, यही पैमाने का प्रतिफल कहलाता है। तो पैमाने के प्रतिफल में सबसे पहले हम दो बातों को अच्छे से जान लें, पहला अनुपात और दूसरा पैमाना। अनुपात का जो संबंध है वो अल्पकाल से है। जब हम बात करते हैं कि हमने अन्य साधनों को स्थिर रखा और श्रमिकों की संख्या में वृद्धि कर दिया, तो हमने कुछ अनुपातिक परिवर्तन वहां पर किया।
तो अनुपात का जो संबंध है वो अल्पकाल से है। लेकिन जब हम पैमाने की बात करते हैं तो ये दीर्घकाल से संबंध रखता है, यानी कि सारे साधनों में परिवर्तित कर देना सा, सारे साधनों में परिवर्तन ला देना ही परिवर्तन पैमाने का प्रतिफल होगा। आइए अब देखते हैं कि पैमाने के प्रतिफल की अवधारणा क्या है। पैमाने के प्रतिफल की अवधारणा की अगर हम बात करें तो कुल मिलाकर कुछ बिंदुओं के आधार पर हम इसे देखेंगे। एक तो यहाँ पे ये देखा जाता है कि साधनों में जो हमने परिवर्तन किया है, यानी कि उत्पादन के साधनों में जो परिवर्तन किया है, उसका उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ा है, क्योंकि ये पैमाने का प्रतिफल है, यानी कि किसी एक साधन की बात हम यहाँ पे ना करके उत्पादन में जितने साधन लगे हुए हैं सब में परिवर्तन की बात करते हैं। दूसरी बात हम देखते हैं कि किस दर में या किस अनुपात में परिवर्तन किया जा रहा है। सभी साधनों में बराबर बराबर अनुपात में परिवर्तन किया जा रहा है या किसी अन्य अनुपात में। तीसरा बिंदु एक हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर उत्पादन के साधनों में वृद्धि का अनुपात एक सा है तो क्या उत्पादन में भी उसी अनुपात में वृद्धि हो रही है? इस पूरे प्रतिफल के पैमाने के प्रतिफल की अवधारणा को हम तीन भागों में बांटकर इसका अध्ययन करते हैं, लेकिन उसके पहले हम आधुनिक अर्थशास्त्रियों द्वारा इस पैमाने के प्रतिफल की अवधारणा को किस प्रकार बताया गया है ये देखते हैं।
आधुनिक अर्थशास्त्रियों के अनुसार अन्य बातें समान रहने पर दीर्घकाल में जैसे ही एक फर्म उत्पादन के सभी साधनों में वृद्धि करती जाती है, वैसे ही प्रारंभिक अवस्था में उत्पादन साधनों में की गई वृद्धि की दर की तुलना में अधिक दर से बढ़ता है। इसके बाद में यह साधनों में की गई अनुपातिक वृद्धि के समान अनुपात में बढ़ता है और अंत में यह साधनों में की गई अनुपातिक वृद्धि की तुलना में कम अनुपात में बढ़ता है।
तो आपने देखा कि आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने भी इसे पैमाने के बढ़ते हुए प्रतिफल, स्थिर और घटते हुए प्रतिफल के आधार पर ही समझा है। अगर हम पैमाने के बढ़ते हुए प्रतिफल की बात करें तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि बढ़ता हुआ प्रतिफल हमको प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए अगर हम उत्पत्ति के साधनों में 20% की वृद्धि करते हैं तो कहीं ना कहीं उससे प्राप्त होने वाला उत्पादन 25% तक बढ़ सकता है या 20 से ज्यादा कितना भी हो सकता है। यानी कि जिस अनुपात में साधन लगाए गए उससे कहीं अनुपात में हमको वृद्धि, उत्पादन की जो वृद्धि है वो हमको प्राप्त होती है।
क्यों होता है ऐसा, क्या कारण है? चैम्बरलिन ने बताया है कि शायद ये इस कारण से हो सकता है क्योंकि यहाँ पर जब हम उत्पादन के साधनों में वृद्धि करते हैं, यानी श्रम, श्रमिकों की संख्या मान लीजिए अगर हम बढ़ाते हैं, तो हमको कहीं ना कहीं श्रम विभाजन का या विशिष्टीकरण का लाभ भी यहाँ पर हमको प्राप्त होता है। या उत्पादन बढ़ाने के लिए हम विशिष्ट तकनीकों का प्रयोग करते हैं, शायद इसीलिए जो ये पैमाने का बढ़ा हुआ प्रतिफल है ये प्राप्त होता है। इस पूरे नियम को आइए ग्राफ के द्वारा और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
पैमाने के बढ़ते हुए प्रतिफल के नियम को हम ग्राफ द्वारा समझेंगे। इस ग्राफ में OX अक्ष पर श्रम और OY अक्ष पर पूंजी को दर्शाया गया है। इस रेखा चित्र में हम देखते हैं कि किस प्रकार OR रेखा पैमाने की रेखा है जो कि चार बिंदु A, B, C, D को काटती हुई आगे बढ़ती है। ये रेखा श्रम और पूंजी के विभिन्न संयोगों को बताती है और ये भी बताती है कि इससे प्राप्त होने वाले उत्पादन की मात्रा कितनी है। बिंदु E1, E2, E3 और E4 की बात करें तो ये चारों समोत्पाद वक्र हैं, यानी कि ये क्रमशः 100, 200, 300, 400 इकाइयों के उत्पादन को बताते हैं। इस पूरे ग्राफ से एक बात स्पष्ट हो जाती है कि उत्पादन में वृद्धि की दर जो है वो समान है। जैसे कि हम इस नियम के तहत पढ़ रहे हैं कि हमने साधनों में जितनी वृद्धि की है बिल्कुल उसी अनुपात में उत्पादन में भी वृद्धि हुई है। यानी कि अगर 100 इकाइयों का अगर हम वृद्धि करते हैं 100 इकाइयों के उत्पादन में, तो उससे प्राप्त होने वाला उत्पादन भी 100 इकाइयों से बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पर श्रम और पूंजी की बढ़ाई जाने वाली इकाइयों का अनुपात जो है वो घटते हुए क्रम में है, यानी कि 100 इकाइयां अतिरिक्त करने से पहले की तुलना में श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। यह बात पैमाना रेखा में स्थित बिंदु ए बी सी डी से इसकी जो दूरी है वो बताती है। इस पूरे चित्र से एक बात यह भी स्पष्ट है कि ए बी की तुलना में बी सी की दूरी कम है और बी सी की तुलना में सी डी की दूरी कम है। अब इस पूरे रेखा चित्र से एक ये बात भी स्पष्ट हो जाती है कि अनुपात में श्रम और पूंजी की इकाइयों को बढ़ाया जा रहा है तो उसकी तुलना में उत्पादन की मात्रा भी अधिक प्राप्त हो रही है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जब हम पूरा का पूरा पैमाना बदल देते हैं, उत्पादन के सभी साधनों में वृद्धि कर देते हैं, तो उत्पादन भी हमको उसी अनुपात में बढ़ा हुआ मिलता है या उससे ज्यादा अनुपात में हमको प्राप्त होता है। दूसरी अगर हम बात करें तो पैमाने के प्रतिफल का ये स्थिर अनुपात ये बताता है कि साधन में हम जितने प्रतिशत की वृद्धि करते हैं, उत्पादन के जो पांचों साधन है उसमें हम जितने प्रतिशत की वृद्धि करते हैं, एग्जैक्ट उत्पादन भी हमको उतना ही प्रतिशत बढ़ा हुआ मिलता है। यानी कि उत्पादन के साधनों में अगर हम 20 प्रतिशत वृद्धि करते हैं तो उत्पादन में भी हमको पहले की अपेक्षा 20 प्रतिशत की वृद्धि प्राप्त होती है।
क्या कारण है, क्यों ऐसा होता होगा? शायद ये माना गया है कि सभी साधनों में समान अनुपातिक वृद्धि की गई, इसीलिए पहले की अपेक्षा अब उत्पादन में भी समान यानी उसी दर में वृद्धि प्राप्त हुई। आइए इस पूरी प्रक्रिया को एक ग्राफ द्वारा और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
पैमाने के स्थिर प्रतिफल को अगर हम ग्राफ द्वारा देखें तो हम देखते हैं कि इस पूरे रेखा चित्र में ओ एक्स अक्ष पर श्रम और ओ वाई अक्ष पर पूंजी की इकाइयों को दिखाया गया है। यहाँ पर हमको जो वक्र IP1, IP2, IP3 और IP4 मिलता है, ये चारों समोत्पाद वक्र हैं। ये वक्र क्रमशः 100, 200, 300 और 400 इकाइयों के उत्पादन की मात्रा को दर्शाते हुए बनाए गए हैं। यहाँ पर जो क्यू आर रेखा है, ये पैमाने की रेखा है जो इन चारों बिंदुओं ए बी सी डी को काटते हुए बनती है। ये जो बिंदु ए बी सी डी है, ये बिंदु श्रम और पूंजी के संयोग से उत्पादन की भिन्न भिन्न मात्रा में क्या परिवर्तन हुआ है इसे बताते हैं। यानी कि इस पूरे चित्र से स्पष्ट है कि ओ आर पैमाना रेखा पर ए बी सी डी बिंदुओं की आपस में दूरियाँ एक समान है, जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है। जैसे कि हम स्थिर प्रतिफल का नियम पढ़ रहे हैं तो हम ये कह सकते हैं कि जिस अनुपात में उत्पादन के साधनों को बढ़ाया जाता है, ठीक उसी अनुपात में उत्पादन की मात्रा भी बढ़ती है। यानी कि यहाँ पर उत्पादन के क्षेत्र में पैमाने के स्थिर प्रतिफल का नियम लागू हो रहा है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जैसे जैसे उत्पादन के साधनों में एक निश्चित अनुपात में, निश्चित प्रतिशत में वृद्धि की गई, एग्जैक्ट उतना ही उत्पादन में भी वृद्धि हमको मिला। इसी तरह जब हम घटते हुए प्रतिफल के नियम की बात करते हैं तो नाम से स्पष्ट है कि साधनों में जिस प्रतिशत में वृद्धि की गई है उससे घटे हुए अनुपात में हमको उत्पादन में वृद्धि मिली है। यानी कि साधनों में हमने 20 प्रतिशत वृद्धि की, लेकिन जब उत्पादन मिला तो वो हमको पहले की अपेक्षा 10 प्रतिशत घटा हुआ मिला। कहीं ना कहीं इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि जैसे हमने पहले भी देखा उत्पत्ति ह्रास नियम क्यों लागू होता है कि वस्तुओं के कोई स्थान, जो साधन होते हैं इसमें पाँचों साधन, उनके कोई आपस में कोई स्थानापन्न होते नहीं है। दूसरी बात, साधनों में हम कितना भी परिवर्तन कर दें लेकिन तकनीकों में हम कोई परिवर्तन नहीं कर पाते हैं, विधियाँ या तकनीक में कोई अनुपातिक परिवर्तन हो नहीं पाता है, वही विधियाँ वही तकनीक होती है। तो कहीं ना कहीं शायद ये सारे कारण हैं। अमितव्ययिता भी एक महत्वपूर्ण कारण है कि जब हम उत्पादन के साधनों में वृद्धि करेंगे तो कहीं ना कहीं लागत तो बढ़ेगी ही, हो सकता है उस अनुपात में हमको उत्पादन ना मिले, तो यहाँ पर जो है जो उत्पादन है वो घटता घटते हुए दर से हमको मिलेगा। आइए इस जो घटता हुआ प्रतिफल का नियम है इसे एक रेखा चित्र द्वारा और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
पैमाने के घटते हुए प्रतिफल को अगर हम रेखा चित्र द्वारा स्पष्ट करें तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर श्रम और ओ वाई अक्ष पर पूंजी की इकाइयाँ दी गई हैं। यहाँ पर जो चार वक्र हमको समुत्पाद वक्र मिलते हैं IP1, IP2, IP3 और IP4, ये बताते हैं कि उत्पादन की जो मात्रा है वो क्रमशः 100, 200, 300 और 400 है। रेखा ओ आर जो है वो पैमाना रेखा है जो कि पिछले ग्राफ की तरह ए बी सी डी चार बिंदुओं को क्रॉस करती हुई आगे बढ़ती है और ये बताती है कि श्रम एवं विभिन्न संयोगों पर अलग-अलग उत्पादन की मात्रा क्या है। यानी कि इस चित्र को जब हम देखते हैं तो ये स्पष्ट हो जाता है कि ए बी से बी सी की जो दूरी है और बी से सी डी की जो दूरी है वो अधिक है, यानी कि ए बी से बी सी की दूरी और बी सी से सी डी की दूरी अधिक है। इसका एक अर्थ ये भी है कि उत्पादन में अगर 100-100 इकाइयों की अतिरिक्त वृद्धि कर दी जाती है तो इसके लिए श्रम और पूंजी की अधिकाधिक इकाइयों का प्रयोग किया जा रहा है। या हम ये भी कह सकते हैं कि उत्पादन में पैमाने के घटते हुए प्रतिफल का नियम लागू हो रहा है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार हमने उत्पादन के साधनों में तो वृद्धि की, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे कारण थे जिनके कारण उत्पादन में हमको उस दर से वृद्धि प्राप्त नहीं हो पाई। अब आइए देखते हैं कि हमने इसके पहले जो देखा, यानी कि परिवर्तनशील अनुपातों का नियम, और अभी हमने देखा पैमाने का प्रतिफल, इन दोनों में कुछ सूक्ष्म अंतर है। कौन-कौन से अंतर हैं वो? पहली अगर हम बात करें तो अब तक हमने इनके बारे में जो जाना उससे हम स्पष्ट रूप से एक अंतर निकाल सकते हैं कि साधनों के प्रतिफल यानी कि परिवर्तनशील अनुपातों का जो नियम है वो साधनों में अनुपातिक परिवर्तन की बात करता है, यानी कि ये कहता है कि अन्य साधन को स्थिर रखकर किसी एक साधन में अनुपातिक रूप से वृद्धि की जाए। लेकिन अगर हम पैमाने के प्रतिफल की बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर सभी साधनों को अनुपातिक रूप से बढ़ाए जाने की बात की जाती है। तो एक तो ये अंतर है। दूसरी अगर हम बात करें तो शुरू से हम देखते आए हैं इस अध्याय में कि जो परिवर्तनशील अनुपातों का नियम है, क्योंकि वो कुछ साधनों के परिवर्तन से ही संबंधित है और उन साधनों के परिवर्तन से संबंधित है जो परिवर्तनशील होते हैं, यानी अल्पकाल में जिन्हें परिवर्तित किया जा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि परिवर्तनशील अनुपातों का जो नियम है वो अल्पकाल से संबंधित है और पैमाने के प्रतिफल का जो नियम है वो दीर्घकाल से संबंधित है। तीसरा अंतर हम ये देखते हैं कि साधन जो ये परिवर्तनशील अनुपातों का नियम जो है उसमें साधन जो है वो अनुपातिक रूप से बढ़ाए जाते हैं, कोई निश्चित अनुपात निर्धारित करके बढ़ाए जाते हैं। लेकिन अगर हम पैमाने के प्रतिफल की बात करते हैं तो वो जो अनुपात होते हैं वो स्थिर रहते हैं, यानी सभी सभी में समान रूप से जो चेंजेस है, जो परिवर्तन है वो किए जाते हैं। वैसे अगर हम इसके एक और डिफरेंस की बात करें तो हम देखते हैं कि जो पैमाने के प्रतिफल, जो परिवर्तनशील अनुपातों के जो नियम है वो किसी एक साधन के परिवर्तन का प्रभाव पूरे उत्पादन पर डालते हैं, क्योंकि हमने देखा कि अन्य साधन को हमको स्थिर रखना है। लेकिन पैमाने के प्रतिफल का जो नियम है, क्योंकि नाम से ही स्पष्ट है कि पूरे के पूरे पैमाने को परिवर्तित करता है, यानी कि उत्पादन में जो परिवर्तन आया है वो इसलिए आया है क्योंकि उत्पादन के पूरे पैमाने में परिवर्तन कर दिया गया है। तो ये कुछ अंतर है इन दोनों में। तो अब तक हमने देखा कि किस प्रकार जब हम उत्पादन में वृद्धि करना चाहते हैं तो हम उत्पादन के साधनों में क्या परिवर्तन करते हैं, किस प्रकार से परिवर्तन करते हैं और उन परिवर्तनों के हमको क्या परिणाम मिलते हैं, कभी बढ़ा हुआ, कभी स्थिर और कभी उससे भी कम। तो ये सारे जो नियम हैं ये कहीं ना कहीं परिवर्तनशील अनुपातों के नियम और पैमाने के प्रतिफल के नियम को दर्शाते हैं।